इस वीडियो में आप लोगों दिखाऊंगा एक अंडर 90,000 रुपीज का PC बिल्ड ये PC हम लोगों ने मिना है 90,000 रुपे में बाकी बात करने हैं एक कॉम्पिनेट के आ रहे हैं तो वीडियो एंट तक देखते रहे हैं इस पीसी को ओडर करना हमारे श्रिष्टी धर भाई ने जो की रहने वाले हैं आसाम के एंड इस पीसी की जो एक्जाक प्राइसेंग है वो मैं आपको बदायता हूँ नब्य हजाओ रुपे के अंदर तो आता है लेकिन exact price है इसकी 87,000 रुपीज तो जिसका भी 90,000 रुपे के अंदर में budget आता है तो वो इस पीसी को यहां पर consider कर सकता है बाकि आपको भी अगर को यसी कमाल का PC भाई करना हमारे श्रिष्टी धरभाई की तरह तो स्क्रीन पर आपको मारे नमबर देखने को मुझ जाएगा 73039-86007 इस नमबर और आप लोग जो है कॉल फिर वाटसाइप कर सकते हो सुबह के दसबी से ले करके शाम की शायों तक from Monday to Saturday बाकि आप लोग जो है हमारी सेल्स टीम से बात कर सकते हो इस नमबर के पर वह आपको अच्छी तरह के से गाइड कर देंगे कि आपके बजट और आपकी रिक्वार्मेंट्स के साब से कौन सा PC आपको लेना चाहिए बाकि हमारी वेबसाइट भी है जाता है पे उली 10 परसेंट का बागे के रिमेनिंग जो 90 परसेंट है वह आप बिफोर शिपिंग यहां पर कर सकते हो अब शुरुआत करते हैं बात करते हैं तो शुरुआत करते हैं यहां पर हमारे प्रसेसर से AMD PC विल्ड होने वाला है यह तो AMD का Ryzen 5 5600 X प्रसेसर कम लोगों ने इस PC विल्ड लिकेंदर यहां पर यूस करा है चेक और 12 थ्रेट्स के साथ में यहां पर आ जाता है काफी decent CPU यहां पर हो जाता है और अगर किसी का gaming, streaming, editing, कुछ भी ऐसा काम करने का workload है और 70,000, 90,000, 1,000,000, प्रसेसर के साथ में यहां पर जा सकते हो, अगर आप AMD प्रिफर करते हो, बाकि Intel की साइड में आपको 12400F तेखने को मिल जाता है और जो Intel लेना चाहते हैं वो उसके साथ में यहां पर जा सकते हैं, ठीक है बाकी CPU भी काफी बढ़ी है, gaming, streaming, editing, हर एक workload में काफी अच्छी performance य करा है, वो आ जाता है, यहां पर MSI की तरफ से उनका B550M Pro VDH Wi-Fi motherboard, अब यह जो motherboard है, एक decent सा motherboard है, MSI की B550 लाइनप के अंदर यहां पर आ जाता है, Wi-Fi Bluetooth की फंक्शनलिटी हमें जो यहां पर देखने को मिल जाती है, और एक 5600X प्रसेसर को इसली हां पर हैंडल कर सकता है, इसके साफ से मोरद इनप यहां पर रहेगा, वाकि आपको बतायता है, वैसे 5600X प्रसेसर के साथ में हमें stock cooler भी देखने को मिल जाता है, लेकिन उसका जो हम लोगों नहीं हापर use नहीं करा है, हम लोगों ने जो यहां पर अलग से liquid cooler का use करा है, जो कि आ जाता है, यहां पर thermal take का logo देखने को मिल जाता है, and overall एक काफी अच्छा liquid cooler है, and एक 5600X प्रसेसर के जो temperatures है, उसको बहुत अच्छी तरीके से यहां पर maintain करता हुआ, चंता है, बात करते हैं जब यहां पर हमारी RAM के बार है, RAM जो है टोटल इसके अंदर 16GB यूज़ करी गई है, D50, 880GB की 2 sticks, जो मैंने डबा उल्टा भगर लिया, जो कि 3200MHz के उपर clocked है, टोटल जो हमारी 16GB RAM हो जाती है, परफेक्ट रहेगी भाई, gaming करो, streaming करो, editing करो, 16GB एकदम परफेक्ट, बात करते हैं अब most important component के बारे में किसी भी gaming PC के अंदर जो चीज लगती है, वो है मारा graphics card, graphics card यहां पर यू आलेक्स के साथ में जा सकते हो, आप इनो 3D के साथ में आपर जा सकते हो, quality भी अच्छी बिल जाती है, और card भी काफी बढ़िया रहता है, बागे 3060 जो हम लोगों नहीं हापर इसका यूज कर रहा है, ट्विनेक्स 2 वाला version है, इसमें OC आता है, एक non OC वाला version होता है, आप उसके उपर extra यहाँ पर और 1000 रुपे सेफ कर सकते हो, बागी OC वाला जो वर्जन है, इससे almost 1000 रुपे जो है, उपर जास की costing हमें देखने को मिलती है, बागी 3060, 2K लेवल की gaming काफी बढ़िया करा सकता है, 1080p पर एकदब high refresh rate वाल यगर आपको gaming करनी हो, तो ये graphics card आपको करा इसके नदर जाएगे इनकी necessary driver, windows, software, दूसारी चीज़े, तब भी tik-tak storage यहाँ पर बच जाएगी, बाकी hard drive का use नहीं करा गया है, अलग से hard drive वो जो है, वो तो देखो option हमेशा रहता ही है, आप अगर और NVMe इसमें add करना चाते हो, तो एक slot और देखने को मिलता है, बाकी ब्रोंज certification के साथ में आपर आजाती है, overall यह काफी अच्छी power supply इस पूरे PC को यहाँ पर power up करने के लिए, अब बात करतेगा इस cabinet के बार में, cabinet जो है काफी प्यारी, one of my favorite cabinet, Deepcool की Matrix 55 Mesh 4F cabinet का जो हम लोगों यहाँ पर इसक्रा है, जिसके नाम में आता है Mesh, तो इसके front में हम पर Mesh देखने को मिल जाती है, 4-4 pre-installed ARGB fans देखने को मिलते है, 3 front में, rear में exhaust के लिए, एक बहुती value for money cabinet है, आप अगर 5-5,000 रुपी का सपस में कोई cabinet ढूंड रहे हो, तो यह cabinet जो आपके लिए काफी बढ़िया रहेगी, इसमें बहुत अच्छी तरीके से हमारा liquid cooler भी top प quality जो है, cabinet की वो काफी बढ़िया रहती है, तो यह काफी अच्छा option जो है, यहाँ पर रहता है, कम budget पर cabinet लेनी हो, तो बिल्कुल यार जो है, इस cabinet को आप यहाँ पर consider कर सकते हो, तो guys, यही था पूरा 87,000 रुपीज का PC World, यानि की 90,000 रुपे के अंदर का PC World, आपको कैसा ल Link नीचे मिल जाएगी आपको description के अंदर, जाके आप लोग जो है, महां से भी डिरेक्ली PC बाइक कर सकते हो, या फिर PC components भी बाइक कर सकते हो, मिलेंगा इस एक और ने वीडियो के अंदर, एक और ने कमाल के PC World के साथ में, तुब तक के लियार, thanks for watching, झाल